जुम्मा जुम्मा एक से दो महीने के अंदर उनकी सदस्यता बहाल होगी।
बाल
modi है तो देश का दिवालिया मुमकिन है, modi है तो Adani Ambani मजबूत होंगे ये मुमकिन है, modi है तो विपक्षियों पर तानाशाही मुमकिन है, modi है तो देश के अंदर हर अंधभक्त के हाथ में कटोरा मुमकिन है।
विपक्ष modi जी का
हम तो कहते हैं हनुमान जयंती पे सारे BJP वालों को संसद के बाहर बैठना चाहिए था और CONGRESS वाले एक एक केला उनको देते, लो आपके अंदर हनुमान जी की छवि देखने को मिले। आज संबित पात्रा डिबेट जब करने आता है तो हमें ऐसा लगता है कि कार्टून चैनल लगा दिया हो। जब बहन बेटियों के बलात्कार पे ऐसी औरत निकल के नहीं आएगी, जब बहनों को रगड़ दिया जाएगा जमीनों के ऊपर, जब ये औरत निकल के नहीं आएगी तो शायद मेरे ख्याल से वो एक डायन हो सकती है उन लोगों की नजरों में जिन बहन बेटियों के लिए इसको बोलना चाहिए था। महिला बाल विकास की भी बनी थी मंत्री है, तुम्हें दामाद तो सारे के सारे मुस्लिम चाहिए पर हिंदुस्तान में मुसलमान नहीं चाहिए।
प्यार किया
जो देश की आवाज है आज से ही मायने में हमारे देश में फुल तानाशाही है।
RAHULGANDHI RAHULGANDHI अपनी डिग्री तो नहीं ढूंढ रहे हैं।
सी ए एन आर सी लेकर के आओ, मेरी बात सुनो, सी ए एन आर सी, सी ए एन आर सी लेकर के आओ, मुसलमानों को बाहर निकालो, फर्जी मुकदमे डलवाओ, अपनी तानाशाही मनवाओ और उसके बाद देश से विपक्ष से एक मजबूत नेता को बाहर निकालो।
क्या लग रहा है आठ साल तक राहुल संसद में नहीं घुस पाएँगे अब?
ये आपको लगता है। और आपको बता दूं, जुम्मा जुम्मा एक से दो महीने के अंदर उनकी सदस्यता बहाल होगी।
बहाल होगी।
ये अभी 22 तारीख को, मेरी बात सुनो, 22 तारीख को गुजरात, हाँ 22 को भी है, ये 22 तारीख को भी गुजरात का फैसला आ जाएगा।
तेरह तारीख को। अच्छा। हाँ।
एक महीने के अंदर उनकी सदस्यता बहाल होगी। मैं आपको ये भी बता दूं, वो
आप modi जी का डिग्री लेकर क्यों घूम रहे हो?
तो मकान खाली क्यों कर रहे हैं?
मकान खाली कर रहे हैं, आत्मसम्मान की बात है भाई। तुमने उस आदमी को बोला जिसके परिवार वालों की जमीनों पे आज कार-, सारे के सारे ये चीजें बनी हुई हैं, सब नेहरू जी की जमीनें थी जिनके ऊपर ये सब चीजें बनी हुई हैं।
हाँ।
आज जितने आज एमएलए एमपी रहते हैं, ये सारी जमीनें CONGRESS की, नेहरू जी की दी हुई, दान दी हुई जमीनें हैं। तो आज हमारे देश के अंदर ये वाली बात है कि आत्मसम्मान बहुत बड़ी चीज होती है।
तो स्वीकार
सर ये सब
आपने राहुल जी को
लीजिए CONGRESS.
modi जी का डिग्री लेके CONGRESS से क्यों घूम रहे हैं?
देखिए, modi जी का डिग्री लेके इसलिए घूम रहे हैं कि अंधभक्तों के सवाल हैं। इस डिग्री के बिहाफ पे हमारे ये सवाल है कि जब ये फाउंट ही नहीं था उस टाइम पे तो ये कहाँ से छप गई? आप समझो, जो सब्जेक्ट नहीं था वो सब्जेक्ट कहाँ से छप गया, और उसमें भी डिग्री में स्पेलिंग गलत।
हाँ।
तो ये जो सारी बातें हैं,
अरे आपने डिग्री आज से दस साल पहले ली, अगर आज आप मार्कशीट निकलवा कर लाएँगे तो आपको ऐसा ही मिलेगा।
मैं आपसे एक छोटी सी बात कह रहा हूँ, ये फाउंट की बात हो रही है। जिस जमाने की डिग्री छपी हुई है उस समय ये फाउंट नहीं होते थे, जो उस समय ये नाम के स्पेलिंग गलत आ रहे हैं।
हाँ।
मैं आपको बताऊं एक चीज, एक चीज और,
अरे आपने चालीस साल पहले डिग्री करी और आप दोबारा जाके यूनिवर्सिटी में अपनी डिग्री आज निकलवाएँगे तो आज भी आपको मिलेगी।
ऐसा, ऐसा नहीं होता, वो वही, वही, वही का हमें टुकड़ा मिलता है यूनिवर्सिटी से जो इस पे छपी होती है।
ऐसा ही होता है। हाँ। हाँ।
ये गलतफहमी है, भ्रम को दूर करो। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, ये modi जी कर सकते हैं, modi जी के लिए संभव है, क्योंकि modi जी कहते हैं मैंने तो उस जमाने में मेल भेज दी थी।
हम्म।
आप समझो इस बात को, उन्नीस सौ छियासी के अंदर जिस जमाने में एक कैमरे नहीं लॉन्च होते थे, वो कहते थे मैंने तो भैया अपनी फोटो भी खिंचवा ली थी। आप समझो उस आदमी के लिए सब कुछ संभव है। उनके लिए फोटो खिंचवाना भी संभव है जब कैमरा लॉन्च नहीं हुआ, उनके लिए मो-, मेल भेजना संभव है जब इंटरनेट नहीं आया, उनके पास पेजर से, पेजर से मैसेज भेजना संभव है जब पेजर से, जिस जमाने में कबूतर मैसेज लेके जाया करते थे उस जमाने में ही modi जी बोल देंगे भैया हमारे बाप दादा तो पेजर यूज करते थे, हमारे बाप दादा तो इंटरनेट यूज
आपके पास कोई मुद्दे नहीं है इसलिए डिग्री लेके घूम रहे हैं।
प्रधानमंत्री ने आरोप लगाया छवि खराब कर रहा है विपक्ष मेरी।
करते थे।
देखिए, आज विपक्ष छवि खराब नहीं कर रहा, छवि तो हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा उनकी जानता है, ये किसी छुपी हुई बात नहीं है। अगर आप किसी से भी पूछोगे modi कौन, तो कहेंगे किसकी फेंकू की बात करो, फेंकू की, हाँ हाँ अरे जानते हैं उसको तो हम, बहुत बड़ी बड़ी फेंकता है।
लोग तो कह रहे हैं modi है तो मुमकिन है।
तो हाँ, modi है तो फेंकू मुमकिन है, modi है तो देश का दिवालिया मुमकिन है, modi है तो Adani Ambani मजबूत होंगे ये मुमकिन है, modi है तो विपक्षियों पर तानाशाही मुमकिन है, modi है तो देश के अंदर हर अंधभक्त के हाथ में कटोरा मुमकिन है।
विपक्ष modi जी का।
तो मान लीजिए ना Congress विवादित टिप्पणियां करती है।
बट एहसास नहीं हो रहा।
जब अमेठी में स्मृति ईरानी थी तब क्या कहा था Congress के नेता ने कि वो स्मृति ईरानी अमेठी में मात्र लटके झटके मारने जाती है।
वो तो आप स्मृति ईरानी से पूछो क्या मारने जाती है, वो तो वो बताएगी मैं क्या मारने जाती हूँ या मैं क्या कराने जाती हूँ।
तो मान लीजिए महिलाओं को सम्मान नहीं करते आप लोग।
आज मैं जिस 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 बंदे ने ये बयान दिया, आप उससे पूछो स्मृति ईरानी वहां पे लटके झटके मारती क्या करती है। पर अगर ऐसा कुछ है, मेरी बात सुनो, अगर ऐसा कुछ है तो वो तो आपको वहां की जनता बताएगी कि इतने समय से हम लटके झटके देख रहे हैं।
जनता ने बता दिया RAHULGANDHI को हरा दिया, और क्या बताएगी।
आज देखो, आप मेरी बात सुनो, उस चीज को हराना या वो तो एक, एक चुनावी राजनीति एक अलग राजनीति होती है, पर आज विपक्ष की राजनीति बहुत जमीनी राजनीति है।
हाँ, तो चुनावी रा, राजनीति में तो Congress जो है धड़ाम है, आप मानते हैं?
आप, आपको लगता है धड़ाम है Congress, अड़तीस परसेंट वोट तो पड़ता है BJP को, आज लोग घरों से बाहर नहीं निकलते, ये सबसे बड़ी दुविधा है। आप ये मत सोचो, आप आंकड़ों की बात करो, सौ परसेंट पॉपुलेशन जो वोट डालने के लायक है अठारह साल से लेकर के बड़ी उम्र तक के हैं, उसमें से सिर्फ अड़तीस चालीस पचास परसेंट लोग वोटिंग करते हैं। जब हमारे देश में वोटिंग नहीं होगी तो अंधों में काना चुना जाएगा।
तो आपके वाले ही वोट नहीं डालते हैं बस।
नहीं नहीं, आप ये बात छोड़ दो, इस बार आपको बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा।
हाँ हाँ।
आज लोगों को लगा था कि modi जी की, देखो ऐसा नहीं होता, हर आदमी सोचता है कि हम कुछ बदलाव करेंगे, हम कुछ जनता को बीच में एक ऐसा नेता को लेके आएंगे जिसको मीडिया उछाल रहा है, तो जनता ने चुना। और आज modi समर्थकों के आपके इंटरव्यू में, मेरी बात सुनो, आपके इंटरव्यू में सबसे कहना चाहता हूँ भाई, जिस जिस आदमी ने BJP से अपना तलाक कर लिया हो वो जरूर हाजिरी लगाना कमेंटों में डाल करके पहले हम BJP समर्थक थे, आज नहीं है। आपको आपकी बात का जवाब मिलेगा। युवाओं को धर्मों के मार्ग पर भटका दिया गया, इन दो करोड़ नौकरी के सपने दिखाए गए, आपने वादे इतने बड़े बड़े कर दिए, आपके भ्रम में फंस गई है, वही वाली बात हुई। आपने अपनी मशूका से शादी से पहले तो इतने वादे कर दिए, अरे स्विट्जरलैंड लेके जाऊंगा, तने मैं गाड़ी में घुमाऊंगा, मैं होटल में खाना खिलाऊंगा, तू क्यों टेंशन लेती है, तू एक बार तो विश्वास कर, ये सोने की जो पचास तोला देख रही है ये तेरे गले में होगा, मंगलसूत्र यहां से यहां तक लटकाऊंगा, तेरे पैर के नीचे मैं भाई साहब पूरे की पूरी ब्रह्मांड खड़ा कर दूंगा। आपने इतने वादे कर दिए, उसके बाद जब शादी हुई तो उसे पलंग पे घुमाते रह गए, साइकिल के डंडे पे बिठाते रह गए। यही यही धोखा, मेरी बात सुनो, यही धोखा आपने अपनी मशूका को दिया और यही धोखा modi ने भारत की जनता को दिया।
अरे modi जी का कौन है, कोई नहीं है modi जी का। हाँ।
भारत की जनता उनसे प्यार करके सोचती थी कि हमारा बहुत भला होगा, हमें नौकरियां मिलेंगी, स्मार्ट सिटियां बनेंगी, देश में हमारे रोजगार बढ़ेगा, धंधा बढ़ेगा, काला धन आएगा, पंद्रह लाख मिलेंगे, पेट्रोल पैंतीस रुपए मिलेगा। रामदेव अपनी ऐसी लुंगी उठा उठा के बोलता था पैंतीस रुपए पेट्रोल दिलवाऊंगा, बच्चों किसको वोट दोगे? ये सारे झूठे वादे, झूठों की सरकार आज लोगों को बर्बाद करने के लिए तुल चुकी है।
आज झूठे वादे, झूठे सपने, मैंने आपको क्या बोला, आप किसी को भ्रम में फंसा करके झूठे सपने दिखा सकते हो। आपकी हकीकत, जितने भी लोग शादीशुदा है ना, आज उनकी बीवियों से भी मैं कहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से, आप भी अपने पति से पूछना कितने वादे किए होंगे लव मैरिज वालों ने, पर बाद में आज उनसे हकीकत पूछो कि वो क्या निभा पा रहे हैं। ऐसी देश की जनता ठगी गई, ऐसी हमारे देश में लव मैरिज में औरतें ठगी जाती हैं।
modi जी कह रहे हैं हनुमान की तरह है BJP, रक्षक, हनुमान बराबर रक्षक, तो रक्षा कर रही है भारत।
तो सारे, फिर सारे यहाँ पर बैठते सबको बंदरों की तरह हम समझ के केला खिलाएंगे, क्योंकि हम हनुमान जी के बहुत बड़े समर्थक हैं। हम तो कहते हैं हनुमान जयंती पे सारे BJP वालों को संसद के बाहर बैठना चाहिए था और CONGRESS वाले एक एक केला उनको देते। लो आपके अंदर हनुमान जी की छवि देखने को मिले, शर्म आनी चाहिए। तुम कहते हो कि हमारे हनुमान जी हो, तुम बनते हो अपने आप को, कभी तुम राम बनते हो, उधर YOGI जी अपनी राम की मूर्ति बनवा के अपनी पूजा करवाते हैं, कभी तुम, अरे तुम राम के नहीं हो, तुम हनुमान के नहीं हो, सुन लो, तुम, तुम राम के नहीं हो, तुम हनुमान के नहीं हो।
अरे कर्नाटक में भी राम मंदिर बन रहा है, कर्नाटक में भी बनेगा राम मंदिर।
इनके लिए राम की मूर्ति सिर्फ एक पत्थर की मूर्ति है। राम शब्द अपने आप में विनम्रता वाला होता है, जबकि ये उसको कहाँ द्वेषता में लेके आते हैं, आतंक मचाने के लिए राम का इस्तेमाल करते हैं, भाई को भाई से लड़वाने के लिए बात करते हैं, हिंदू मुसलमान को। अब आप देखो वो अब पद्मश्री का इतना बड़ा मुद्दा उठा रखा है, अरे अच्छी बात है पद्मश्री मिला, पर आज आप ये देखो कि अगर मुसलमानों का पद्मश्री दे रहे हो तो आज हिंसा के ऊपर कौन सवाल करेगा? आज सारे मुस्लिम समाज को ये कहना चाहिए कि पद्मश्री मिला बहुत अच्छी बात है, क्या उस पद्मश्री मिलने से आपको जो आठ साल से लगातार आघात पे आघात, आघात पे आघात मिलते आ रहे हैं उनका भूल जाओगे? लिंचिंग भूल जाओगे? रामनवमी के दिन तुम्हारे यहाँ पे हिंसा होती है उसको भूल जाओगे? मस्जिदों के ऊपर बियर की बोतलें मारी जाती है उसको भूल जाओगे? मस्जिदों के ऊपर जूतों समेत चढ़ के जब भगवा झंडे फहराए जाते हैं उसको भूल जाओगे? अरे आज हमारे देश में एक मुसलमान को सम्मान नहीं मिला, एक भारतीय को सम्मान मिला है। ये सोच BJP के अपने आप में दिखाती है ये कितनी गंदी मानसिकता है कि मुस्लिम कार्ड खेलती है, एक प्रोपेगेंडा करती है। एक भारतीय को सम्मान मिला है, भारतीय को, एक मुस्लिम को नहीं मिला।
संविधान, संबित पात्रा जी कह रहे हैं CONGRESS बस नौटंकी कर रही है।
बिल्कुल संबित पात्रा, उसकी डिग्री का नहीं पता, उससे पूछो कभी चूहा भी काटा तूने? तो आज डॉक्टर बन के बैठा हुआ है। आज संबित पात्रा डिबेट जब करने आता है तो हमें ऐसा लगता है कि कार्टून चैनल लगा दिया हो। आज हमारे घर में पोगो देखना बंद कर दिया बच्चों ने, आप समझो।
और CONGRESS की नेता सुप्रिया क्या करती हैं फिर?
अरे मेरी बात सुन लो, पहले मैं आपको जवाब दूंगा, वो भी क्या करती है।
सुप्रिया क्या करती हैं फिर?
पहले संबित पात्रा की बात पूरी करते हैं। पहले आज से तीन चार साल पहले मेरे छोटे छोटे बच्चे बोलते थे पापा पापा पोगो लगाओ पोगो। आज बोलते पापा पापा संबित पात्रा आओगे वो लगाओ वो लगाओ। जैसे संबित पात्रा आता है मेरी बेटी उछल के तालियां बजाती हैं। आप समझो, आज हमारे लिए छोटे बच्चों के लिए घरों में वो होता था बंदर चाबी भरने वाला, जब छोटा बच्चा रोता था माँ उसके पालने पे रखती थी, बंदर ऐसे ऐसे, ऐसे, ऐसे उछलता था, ये ऐसे उछलता है। आप समझो डिबेट में, अरे NATIONAL MEDIA की एक मर्यादा होती है, इसको बिठाते कहाँ है NATIONAL MEDIA वाले? तू तो वहां पे बैठ के हे, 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 ऐसे उछलता है, ऐसे उंगली खड़ी कर लेगा, मैं दूंगा, मैं दूंगा जवाब, मैं दूंगा जवाब, एक एक मिनट में उंगली खड़ी करता है जवाब।
तो आपको जलन हो रही है, आपको जलन हो रही है, जलन
जलन,
सुप्रिया जी
हो रही है।
अरे मेरी बात सुनो, जलन नहीं हो रही,
क्या कहती हैं?
हाँ
हमारे को ये हो रहा है कि NATIONAL MEDIA की एक मर्यादा होती है, उस मर्यादा का ध्यान रखो, उछलो मत, कूदो मत, अपने व्यक्तिंगों के अंदर जवाब दो।
हाँ, आपको नहीं बुला रहा है NATIONAL MEDIA, इसलिए जलन हो रहा है।
एक बच्चा छोटा था, एक एक छोटा सा बच्चा बोलता है, कल ही आया कल ही डिबेट में आया हूँ, टाइम्स now ना भारत कनॉट प्लेस की डिबेट में आया हूँ, सर्च मार लेना आपको मिल जाएगा।
आपको नहीं बुला रहा, जलन हो रहा है। हाँ।
और मौलाना साहब धोती उठा के भाग गए, वो भी आपको मिल जाएगा।
हाँ।
नेशनल मीडिया में हम बहुत जाते हैं, पर आप इस चीज़ को छोड़ो। आज आपने बात करी संबित पात्रा की, हमने उसके बारे में बताया, और आपने जो सुप्रिया श्रीनेत जी के,
सुप्रिया कहती है तू चुप तू चुप, वो ठीक है।
बिल्कुल अच्छी बात है भैया, चुप्पी तो कराएंगे। जिनको बहन बेटियों से बात करने की तमीज़ नहीं, जिनको महिलाओं से बात करने की तमीज़ नहीं, इनके जितने भी BJP के प्रवक्ता हैं ये ये भी नहीं देखते कि सामने महिला प्रवक्ता है। अरे तुम लोग तो अपशब्द बोलते हो, तुम लोग तो गाली गलौज करते हो मीडिया के अंदर।
स्मृति ईरानी को डायन बोला, महिलाओं का सम्मान करती है CONGRESS, स्मृति ईरानी को डायन क्यों बोला?
जब बहन बेटियों के बलात्कार पे ऐसी औरत निकल के नहीं आएगी, जब बहनों को रगड़ दिया जाएगा जमीनों के ऊपर, जब ये औरत निकल के नहीं आएगी, तो शायद मेरे ख्याल से वो एक डायन हो सकती है उन लोगों की नज़रों में जिन बहन बेटियों के लिए इसको बोलना चाहिए था। महिला बाल विकास की भी बनी थी मंत्री है, आप समझो इस बात को, किस महिला के लिए उठ निकल के आई। आज हथनी मर गई थी, इन्होंने पूरा हल्ला मचा दिया। हालांकि हथनी के मरने पर भी हमें बिल्कुल दुख हुआ, क्यों? क्योंकि प्रकृति का हिस्सा है। पर जब बहन बेटियों के बलात्कार होते हैं, आज जब हाथरस के अंदर बेटी को जलाया जाता है क्योंकि वो दलित बेटी थी, इससे तुम नहीं बोलोगे, तुम दलित कार्ड खेलते हो। modi जी जाकर के वहां पे कहते हैं कि भैया ये दलित लोग हैं, मैं इनके पैर धोऊंगा। 2019 के इलेक्शन के वो हम दिल नहीं बोलते कि उनके पैर धोऊंगा, पैर धोकर उनको सम्मान दूंगा, और दलितों के तुम मंदिर तोड़ते हो। आप समझो रविदास मंदिर तोड़ दिए तुम लोगों ने, तुम मंदिरों के भी नहीं हो। मैं यही कहना चाह रहा हूं ना ये मंदिर के हैं,
आपके पास कोई मुद्दा नहीं है इसीलिए डिग्री लेके घूम रहे हो।
हमारे पास तो हमारी डिग्री है भाई। यूट्यूब पे मत डालो, आप गूगल पे डाल देना GINNI साहनी एम ए इकोनॉमिक्स, खुल के आ जाएगी हमारी डिग्रियां। पर modi जी जो अपने मुंह से बयान देते हैं हमारे पास डिग्री नहीं है। आज उस आदमी की डिग्री का आप पूछ ही क्यों रहे हो? आज मेरी बात सुनो, उस आदमी की डिग्री के बारे में मीडिया वाला काहे पूछ रहा है? या तो आप बुड़बक हो गए हो या आपका दिमाग खराब हो गया है।
हम नहीं पूछ रहे, केजरीवाल पूछ रहे हैं, केजरीवाल।
तो केजरी केजरीवाल तो संगी, केजरीवाल तो केजरीवाल तो संगी आदमी है।
हम तो मानते हैं यशस्वी प्रधानमंत्री।
आज डिग्री मैटर नहीं करती। आज हिंदुस्तान की राजनीति में इन लोगों ने भ्रम से, धोखे से कुर्सी हासिल की है, लोगों को झूठा दिलासा दे के, झूठा आश्वासन दे के डिग्री हासिल की है। ये सबसे बड़ा मुद्दा है।
साध्वी प्राची कह रही है कि जो मुस्लिम लड़कियां हैं वो हिंदू से शादी करे और हलाला से और तलाक से मुक्ति पाए।
तो पहले उसको बोलो आप ही मुसलमान से शादी कर लो, मेरे ख्याल वो भी कवारी है अभी तक। आप बोलो साध्वी प्रज्ञा को कि आप कब शादी कर रही हो मुसलमानों के यहाँ पे, क्योंकि आपके यहाँ पे तो बहुत कुछ है। आज BJP की जितने भी बेटियां हैं BJP वालों की, सब मुस्लिमों में भी हुई हैं। आप समझो इस बात को। शाहनवाज हुसैन ये भी BJP की लड़की लेके बैठा हुआ है अपने घर के अंदर, वो जब हिंदू लड़की लेके बैठा हुआ है। मुख्तार अब्बास नकवी ये भी हिंदू की लड़की लेके बैठा हुआ है। तो आज सोचने की बात है, तुम्हें दामाद तो सारे के सारे मुस्लिम चाहिए, पर हिंदुस्तान में मुसलमान नहीं चाहिए।
अरे प्यार किया तो डरना क्या गिन्नी जी?
आप समझो इस बात को। अरे डरना कह दो, हाँ डरना पड़ेगा, डरना पड़ेगा तुम्हें, तुम्हें भक्तों से डरना पड़ेगा, क्योंकि वो भक्त, मैं जवाब दे रहा हूं, हमें जलन नहीं हो रही, हम तो इनका स्वागत करते हैं।
प्यार प्यार किया है। आपको जलन क्यों हो रही है? अरे आपको जलन क्यों हो रही है मुसलमानों से? हाँ।
हम तो कहते हैं खुल के सामने आओ, ये हिंदू मुस्लिम के प्रोपेगेंडा मत फैलाओ। तुम तो हिंदुस्तान में जब तुम खुद कहते हो कि हमें मुसलमान होकर के हिंदू की बेटी चाहिए, और जब तुम अपनी बेटियों को मुसलमानों से ब्याह रहे हो, तो तुम्हारे को डर किस चीज का? आज यही तो बात हो रही है कि आज तुम्हें, मैं क्या कहना, देखिए हमें सबक,
BJP कह रही है सबक मिल गया है आप लोगों को, अब विवादित टिप्पणियां नहीं करेंगे, क्योंकि इससे पहले भी चाय बेचने वाले को नीच चाय बेचने वाला कहा था CONGRESS ने।
देखिए एक छोटी सी बात है, जो आदमी जिस कैटेगरी की प्रवृत्ता प्रवृत्ति रखता है, लोग उसको उसी से उजागर करते हैं। अगर आज modi जी के बारे में किसी ने नीच बोला, किसी ने उनको कुछ बोला, किसी ने कुछ बोला, तो हो सकता है उनके रूप में उनको वो दिखता हो। अभी स्मृति ईरानी के लिए आपने तो बोला उनको डैन बोला गया, तो उस बंदे से पूछा वो कहेगा मुझे महसूस हुआ। अगर किसी आदमी को modi जी नीच लग रहे हैं तो भैया वो लग रहे होंगे। अब modi जी को अब modi जी को modi जी को आम जनता भी बोलती है, हम तो आम जनता के बयानों को बीच में लेके आते हैं।
CONGRESS के नेता को लग रहे हैं।
जिस आदमी को लगता है modi जी नीच हैं तो modi जी को उसको ढूंढना चाहिए, उसके ऊपर कार्रवाई करनी चाहिए। क्यों नहीं करते मानहानि के दावे?
CONGRESS तो
गिन्नी जी
करो।
आए दिन विवादित बयान देती है।
गिन्नी जी जिस तरह से मेन स्ट्रीम मीडिया में अमन चोपड़ा रेडियो रवांडा खोल रखा है कोई मुसलमान अपनी जबान नहीं खोल रहा CONGRESS क्यों नहीं आगे आती?
देखिए मेरी बात सुनो, अमन चोपड़ा की बात आप छोड़ दो, वो एक प्रोपोगंडा पे काम करने वाला आदमी है, उसको पीछे से डिबेट के भी कंटेंट मिलते हैं कि इन मुद्दों पे डिबेट कराई जाए, तो अमन चोपड़ा को हम इस सीरियस लेते ही नहीं है, वो देश के अंदर भंटाधार करने वाला आदमी है।
ठीक है।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।